Hello everyone, welcome back to my channel Mrs Varun kitchen. आज मैं आपके लिए चटपटी मसालेदार शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये सब्ज़ी इतनी स्वादिष्ट बनती है और केवल 10 मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाती है और इसे आप अपने हस्बैंड के लंच बॉक्स में या अपने बच्चों के लंच बॉक्स में रख सकते हो। और देखिए लंच बॉक्स में कैसे पैक करती हूँ आज मैं आपको दिखाऊंगी, बिल्कुल भी ऑयल लीक नहीं होगा। और सब्जी के साथ साथ सादा पराठे भी बनाएंगे। ये नमक वाले पराठे हैं, बहुत ही अच्छे बनते हैं और टिफ़िन में वैसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए बनाते हैं चटपटी मसालेदार आलू की सब्जी और पराठे। चटपटी शिमला मिर्च आलू की सूखी सब्जी बनाने के लिए देखिए पहले हमने कढ़ाई रख दी है गैस पे और गैस को हमने ऑन कर दिया है और इसमें हमने ऑयल ऐड कर दिया थ्री टेबल स्पून। इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। हाफ टी स्पून हम इसके अंदर जीरा ऐड करेंगे, इसको अच्छे से क्रैकल होने देंगे और एक बेल लीफ डालेंगे। बेल लीफ खाने को डाइजेस्ट करती है, इसलिए बेल लीफ डालिएगा, इससे फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। और हींग तो वैसे भी आपको पता ही है, हींग से हमारा खाना अच्छे से पच जाता है, इसलिए डालना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही हम बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च ऐड करेंगे। अगर आप हरी मिर्च खाना पसंद करते हैं तो आप ऐड करिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही हमने दो बड़े साइज़ की प्याज हमने कट कर ली है छोटे छोटे पीसेस में। तो इस तरीके से आप कट करके सब्जी में डालोगे ना तो शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी बनती है। तो देखिए हमने इसको इस तरीके से इसमें थोड़ा सा सेक भून लेंगे, जैसे इसका हल्का सा इसमें पिंकपन आ जाए, बस उतना ही भूनना है इसको। और अब हम इसके अंदर बाकी की चीज़ ऐड करेंगे। तो आठ से दस कलियाँ हमने लहसुन है उसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया, वो भी हमने ऐड कर दिया है। इसको भी हल्का सा भुनने देंगे, बस कच्चापन निकल जाए इसका। और देखिए ये भी भुन चुकी है। और अब हम दो मीडियम साइज़ के हमने कैप्सिकम कट कर लिए है, उसको हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। कैप्सिकम को हमें थोड़े थोड़े बड़े बड़े पीसेस में ही कट करना है, क्योंकि हमें अगर छोटा कर देंगे तो वो एकदम घुली घुली हो जाएगी, इसलिए हमें बड़े बड़े पीसेस में ही कट करना है और हल्का सा ही हमें इसमें सौते करना है। और अब हम सभी बेसिक मसाले ऐड करेंगे, जैसे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया powder, one four teaspoon kitchen king masala और one pinch black pepper powder और साथ ही वन फोर टी स्पून हमने इसमें गरम मसाला ऐड किया है और वन टीस्पून हम देगी मिर्च ऐड करेंगे। देगी मिर्च से कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए आज हमने देगी मिर्च ऐड की है। आप चाहो तो सिंपल मिर्च जो आपके नॉर्मली किचन में होती है वो भी आप ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मसालों को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, बहुत हल्का सा ही भूनना है। और अब देखिए हमने तीन बड़े साइज़ के बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। इन आलू को हमने पहले ही बॉईल कर लिया था, वो आलू हम इसके अंदर ऐड कर दिए हैं और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे सभी मसालों के अंदर बहुत अच्छे से ये कोट हो जाए। हमें इसमें बॉयल आलू ही डालना है, कच्चा आलू बिल्कुल नहीं डालना। उससे क्या होगा कि सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी नहीं बनेगी, कच्चे आलू डालेंगे, इसलिए हमें बॉयल आलू ही इसमें ऐड करना है। और साथ में ही हमने इसमें स्वाद अनुसार हमने नमक ऐड कर दिया और इसको एक बार बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे फिर से। तो देखिए कलर कितना बढ़िया आ रहा है ना सब्जी का। इस तरीके से सब्जी बनाइए, बहुत ही अच्छी बनेगी।
तो देखिए मसाले सारे मस, आलू में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं शिमला मिर्च के साथ और अभी तक हमने इसके अंदर खटास के लिए कुछ नहीं ऐड किया था। तो अब हमने इसके अंदर एक बड़े साइज़ का टमाटर कट करके डाल दिया है बड़े बड़े पीसेस में और इसको हम चारों ओर से अच्छे से कवर कर दिया है। और एक आधा शिमला मिर्च हमने कट करके और डाल दिया है क्योंकि इसको थोड़ा सा क्रंच बना रहना चाहिए सब्ज़ी के अंदर। और अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी की। तो देखिए अब एक बार इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया, देखिए टमाटर बहुत अच्छे से कुक हो गया है और शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया एकदम ड्राई सूखी सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। तो देखिए इस सब्ज़ी को बनाने में केवल 10 मिनट लगे, पाँच मिनट हमने इसमें दम दिया और पाँच मिनट के लिए हमने सारी चीज़ों की भुनाई करी। तो केवल 10 मिनट के अंदर शिमला मिर्च आलू की चटपटी मसालेदार सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। आप इसे अपने बच्चों के लंच बॉक्स में रखिए, चाहे आप खाना दाल चावल के साथ बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो देखिए सब्जी तो बनके तैयार हो चुके हैं। अब हम साथ में इसके पराठे भी बनाते हैं। तो देखिए जो घर में हम सिंपल आटा लगाते हैं, नमक डाल के हमने आटा लगा लिया और उसके हम ट्रायंगल शेप में आज पराठे बनाएंगे। तो पराठा बनाना बहुत इजी है, सब लोग अपने घर में इजी, मतलब जैसे आपको अच्छे लगते हो वैसे आप बना लीजिए। तो देखिए आज मैं कैसे पराठे बनाती हूँ आज मैं वो आपको बता रही हूँ। तो देखिए पराठे को, रोटी को हमने बेल लिया, उसमें थोड़ा सा हमने घी लगा दिया और ऊपर से थोड़ा सा आटा डाल दिया और इसको फोल्ड कर लिया। इस तरीके से फोल्ड करके पराठा बनाते हैं ना, पराठा बहुत अच्छा बनता है। तो देखिए इसको हमने ड्राई आटे में भी अच्छे से डस्ट कर लिया, फिर से हम इसको बेलेंगे। और साइड में हमने तवा पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया है, जिससे कि टाइम बिल्कुल भी नहीं होता। सुबह सुबह जब भी हम खाना बनाते हैं बच्चों के लिए तो फटाफट फटाफट करना ही पड़ता है। तो देखिए पराठा बिल चुका है। इधर हमने तवा भी गर्म करने के लिए रख दिया था, उस पर हमने पराठा डाल देंगे और इसको अलट पलट करते हुए बहुत अच्छे से सेक लेंगे। देखिए कितने बढ़िया तरीके से फूल रहा है ना पराठा। तो इस तरीके से पराठा बहुत अच्छे से फूलने लग जाता है। जब आप बनाओगे तभी आपको पता चलेगा किस तरीके से बनता है ये पराठा। तो देखिए थोड़ा सा घी या रिफाइंड या ऑयल जो भी आप खाते हो आपके यहाँ, वो डालकर इस पराठे को अच्छे से दोनों साइड से अलट पलट के सेक लीजिए। तो देखिए पराठे को थोड़ा प्रेस करके सेकते हैं ना, पराठा बहुत ही क्रिस्पी बनता है और अच्छा लगता है। गर्मा गर्म पराठा इसे आप सुबह सुबह खाइए या फिर आप जब आपका मन हो इस तरीके से बना के चाय के साथ एंजॉय करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो देखिए ये मैंने अपने बच्चों का लंच बॉक्स ही बना रही थी, वही वीडियो है ये। मेरे बेटे का लंच बॉक्स है और इसके पापा बाहर जाते हैं, उनके लिए ये खाना बनाया गया है आज सुबह सुबह ही। तो इसी तरीके से मैंने सारे पराठे बना के तैयार कर लिए और अपने बच्चों, अपने बच्चे का और अपने हस्बैंड का और अपनी बेटी का लंच बॉक्स पैक कर दिया। तो एक बार इस सब्जी को आप इस तरीके से बना के देखिए और पराठे इस तरीके से बना के देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं पराठा और सब्जी बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए अब मैं आपको फाइनली दिखाती हूँ सब्जी किस टाइप की है। देखिए अब मैं एक प्लेट लगा के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल ड्राई सूखी सब्जी है। देखिए कितना धुआं निकल रहा है ना, मतलब सारी चीज़ें एकदम गरम गरम है, उधर पराठे सीख रहे हैं, इधर सब्जी बन रही है। तो आप समझ ही सकते हैं कि मुझे इस समय कितनी जल्दी होती है सुबह सुबह लंच बनाने की।
तो देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से सादा पराठा नमक वाला और शिमला मिर्च आलू की चटपटी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया। तो देखिए प्लेट तो मैंने एक लगा दी है, जिसको खाना होगा वो खा लेगा। साथ ही मैं आपको दिखाती हूँ लंच कैसे पैक करती है। तो हस्बैंड का तो लंच पैक हो चुका है, वो जा भी चुके हैं। अब मैं अपने बेटे का लंच पैक कर रही हूँ, बेटी का भी लंच पैक कर दिया, वो भी चली गई ट्रेन से। तो अब हमें अब मैं आपको दिखाती हूँ बच्चों का लंच मैं कैसे पैक करती हूँ बच्चे का, जिससे कि उसके टिफ़िन से बिल्कुल भी ऑयल लीक ना हो। तो देखिए बटर पेपर के अंदर आज हम पराठों को रैप करेंगे। पराठे में पराठों को रैप करने के लिए बटर पेपर ही सेफ़ रहता है। तो आप भी अपने बच्चों के लंच बॉक्स को मतलब पराठे पैक करते समय बटर पेपर के ही यूज़ कीजिए तो ज़्यादा सेफ़ रहता है। तो इसको हम चारों ओर से अच्छे से फोल्ड कर देंगे और इसको टिफ़िन में हम रख देते हैं। और साथ ही देखिए अब मैं आपको दिखाती हूँ सब्जी का जो ऑयल निकल जाता है कभी कभी टिफ़िन का बैग के अंदर, वो ना निकले, उसको हम किस तरीके से करेंगे। तो देखिए मैं स्टील के टिफ़िन में ही खाना पैक करती हूँ क्योंकि मुझे गरम-गरम ही पैक करना होता है। तो देखिए हमने पराठों को अच्छे से रैप कर दिया और सब्जी की डिब्बी को भी अच्छे से पैक कर दिया है। और अब हम इसके लिए देखिए पेपर नैपकिन लिया है और इस नैपकिन के अंदर हम अच्छे से इसको कवर कर देंगे और फिर इसको हम लंच बॉक्स के अंदर रख देंगे। तो जिससे क्या होगा कि लंच बॉक्स टेढ़ा मेढ़ा जैसा भी बैग में होगा और इसमें से जो ऑयल निकलेगा वो बटर पेपर भी सोक कर लेगा और नैपकिन भी सोक कर लेगा। तो उस तरीके से हमारे टिफ़िन में से ऑयल बिल्कुल भी लीक नहीं होगा। तो देखिए कितना बढ़िया लंच बॉक्स बन के तैयार हुआ है। आप अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें।
बाय, thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।